नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, history की प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी की थी और कल की क्लास में हमने मौर्य साम्राज्य को कंप्लीट भी कर लिया था। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम मौर्य साम्राज्य से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे। जो टॉपिक दोस्तों हमारे मौर्य साम्राज्य पढ़ाते समय छूट गए, जैसे मौर्य साम्राज्य की राजनीतिक व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था, उसके बारे में भी जानकारी आज हम इन प्रश्नों के माध्यम से करेंगे। तो वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए हुए बहुत ध्यान से देखना दोस्तों। क्वेश्चन हमारी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। तो शुरू करते हैं मौर्य साम्राज्य। दोस्तों, मौर्य साम्राज्य का शासनकाल आप लोग पढ़ चुके हैं, कब से कब तक रहा, तो 322 बीसी से एक सौ पचासी बीसी। दोस्तों 322 ईसा पूर्व में मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की और एक सौ पचासी में इसका अंतिम शासक बृहद्रथ था, जिसकी हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने कर दी। ये चीज़ आप लोग पढ़ चुके हैं। अब दोस्तों हम आपको बता दें कि मौर्य वंश का शासन एक सौ सैंतीस वर्षों तक रहा। लगभग मौर्य वंश का शासन अगर कहा जाए तो लगभग एक सौ सैंतीस वर्षों तक रहा। और भागवत पुराण की अगर बात करें तो भागवत पुराण के अनुसार दोस्तों मौर्य वंश में दस राजा हुए, ऐसा कहा गया है कि मौर्य वंश में दस राजा हुए हैं, भागवत पुराण कहता है। और वायु पुराण के अनुसार मौर्य वंश में नौ राजा हुए हैं। दोस्तों इसके बारे में भी हमने आपको बहुत विस्तृत तरीके से बताया था कि मौर्य वंश में जो भागवत पुराण कहता है वो दस शासक कैसे हैं और नौ शासक कैसे हैं, इसके बारे में हमने आपको बताया था। तो चलते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पर, महत्वपूर्ण प्रश्नों का भंडारा शुरू करते हैं। दोस्तों मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य था। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि सुदर्शन झील का निर्माण सर्वप्रथम किसने कराया? सुदर्शन झील का निर्माण सर्वप्रथम दोस्तों किसने कराया? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया। सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार सर्वप्रथम किसने कराया? तो शक राजा रुद्रदामन ने कराया। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि जीर्णोद्धार किसने कराया और निर्माण भी, ये बहुत ध्यान से पढ़ना, हमने आपको पर क्लास में बहुत अच्छे से इसको बताया था कि सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया। और अगर क्वेश्चन दोस्तों आ जाए कि सुदर्शन झील है कहाँ, तो दोस्तों ये सुदर्शन झील गुजरात में गिरनार पर्वत पर है और इसका जीर्णोद्धार शक राजा रुद्रदामन ने कराया। और संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख जूनागढ़ अभिलेख ये रुद्रदामन ने स्थापित कराया था दोस्तों, ये भी हमने आपको बताया है, तो बहुत ध्यान से देखते चलना। दोस्तों मैकियावेली के प्रसिद्ध ग्रंथ द प्रिंस की तुलना किससे की जाती है? तो दोस्तों मैकियावेली के प्रसिद्ध ग्रंथ द प्रिंस की तुलना कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जाती है। दोस्तों कौटिल्य, कौटिल्य के अन्य नाम हैं विष्णुगुप्त और चाणक्य। और चाणक्य ने या कौटिल्य ने ही अर्थशास्त्र की रचना की है और ये चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु और आगे चलकर प्रधानमंत्री भी बना। तो उसके बाद हम आगे चलते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है कि सेंड्रोकोट के नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? तो दोस्तों सेंड्रोकोट के नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान विलियम जोन्स ने की। तो सेंड्रोकोट के नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? विलियम जोन्स ने। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि अशोक के वास्तविक नाम, यानी दोस्तों अशोक के वास्तविक नाम अशोक का उल्लेख किन अभिलेखों में मिलता है? तो ये अभिलेख हैं गुर्जरा, मास्की, नेट्टूर और उद्गोलम। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप जानते हैं कि अशोक का, अशोक के नाम के बारे में बहुत से वो देवानाम प्रिय और अशोक वर्धन नाम मिलते हैं, लेकिन ये जो चार अभिलेख गुर्जरा, मास्की और नेट्टूर उद्गोलम है, इनमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। उसके बाद दोस्तों कौटिल्य किसका प्रधानमंत्री था? अभी हमने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था कौटिल्य किसका प्रधानमंत्री था, तो चंद्रगुप्त मौर्य का। दोस्तों कौटिल्य के अन्य नाम चाणक्य और विष्णुगुप्त। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन, वह राजा जो अमित्र घात के नाम से जाना जाता है। हमने जब बिंदुसार आपको पढ़ाया था तब हमने आपको बताया था कि अमित्र घात बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अमित्र घात जो है वो बिंदुसार का नाम है। किस राजा को अमित्र घात के नाम से जाना जाता था? तो बिंदुसार को। उसके बाद दोस्तों मौर्य काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, तो तक्षशिला। दोस्तों मौर्य मौर्य काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र तक्षशिला था। और इंडिका पुस्तक के लेखक दोस्तों मेगस्थनीज। मेगस्थनीज आप जानते हैं कि यह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था और यह चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था और इसने इंडिका पुस्तक लिखी है। और दोस्तों इंडी, इंडिका पुस्तक में इसने भारतीय साम्राज्य मौर्य काल के बारे में जानकारी दी है और भारतीय विषयों पर चर्चा की है इसने अपनी इंडिका में। तो दोस्तों मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत और मेगस्थनीज जो था वो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है कि मेगस्थनीज भारत किसके दरबार में आया? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगस्थनीज भारत आया। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय में किस धर्म का अनुयायी था? तो दोस्तों जैन धर्म के अनुयायी चंद्रगुप्त मौर्य थे। और आप जानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य की श्रवण बेलगोला में उपवास के दौरान मृत्यु हो गई थी। तो उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी दोस्तों बिंदुसार हुआ। इसके बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं क्लासों में। और बिंदुसार किस धर्म का अनुयायी था? तो आजीवक। दोस्तों बिंदुसार आजीवक धर्म का संप्रदाय, आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था और चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि वायु पुराण में बिंदुसार को क्या कहा गया है? तो दोस्तों वायु पुराण में बिंदुसार को भद्रसार कहा गया है। और बिंदुसार के शासनकाल में कहाँ विद्रोह हुआ? मोस्ट इंपार्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि बिंदुसार के शासनकाल में कहाँ विद्रोह हुआ? तो तक्षशिला में हुआ। और इस विद्रोह को दबाने के लिए बिंदुसार ने पहले सुसीम और उसके बाद अशोक को भेजा था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में शिलालेखों का सर्वप्रथम प्रचलन किसने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा अशोक ने दोस्तों भारत में सर्वप्रथम शिलालेखों का प्रचलन किया। और अगर अशोक के शिलालेखों की बात करें तो दोस्तों इसको सर्वप्रथम पढ़ने में पहली सफलता किसने प्राप्त की? जेम्स प्रिंसेप ने प्राप्त की। और ये आप लोग बताना कि किस सन में प्राप्त की, हमने आपको क्लास में बताया है। दोस्तों जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में पहली सफलता प्राप्त की और ये अभिलेख जेम्स प्रिंसेप ने अठारह ईस्वी में पढ़े थे। तो उसके बाद हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अशोक के किस अभिलेख में पशु बलि की निंदा की गई है? तो दोस्तों, अशोक का जो पहला शिलालेख है, इसमें पशु बलि की निंदा की गई है। बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन आता है कि पशु बलि की निंदा अशोक के किस अभिलेख में की गई है, तो इसका आंसर होगा पहले शिलालेख में या पहले अभिलेख में। उसके बाद दोस्तों, अशोक के किस अभिलेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई? तो ये चौथे शिलालेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, कलिंग युद्ध का वर्णन किस शिलालेख में है? दोस्तों, कलिंग युद्ध का वर्णन किस शिलालेख में है? तो तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है। और कलिंग युद्ध की अगर बात करें तो दोस्तों, कलिंग युद्ध कब हुआ था? तो दो सौ इकसठ बीसी में। और जब कलिंग पर युद्ध हुआ तो इसकी राजधानी क्या थी दोस्तों? तो तोसली इसकी राजधानी थी। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं कि कौशाम्बी अभिलेख को क्या कहा जाता है? दोस्तों, कौशाम्बी अभिलेख को रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। कौशाम्बी अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है। और अशोक का सबसे लंबा अभिलेख दोस्तों, अगर अशोक के सबसे लंबे अभिलेख की बात करें तो अशोक का सबसे लंबा अभिलेख रहा सातवां अभिलेख, सबसे लंबा अभिलेख। और कलिंग युद्ध का वर्णन तेरहवें शिलालेख में है दोस्तों। उसके बाद अशोक का सबसे छोटा अभिलेख है रुम्मिनदेई अभिलेख। दोस्तों, अशोक का सबसे छोटा अभिलेख रुम्मिनदेई अभिलेख और सबसे लंबा सातवां। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि अशोक की माता का क्या नाम है दोस्तों। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि अशोक की माता का क्या नाम है, तो सुभद्रांगी है अशोक की माता का नाम। और अशोक का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो दोस्तों कुणाल अशोक का उत्तराधिकारी हुआ। और कलिंग युद्ध हम आपको बता चुके हैं कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। और जब युद्ध हुआ तो उस समय इसकी राजधानी दोस्तों कलिंग की तोसली थी, जिस पर अधिकार अशोक ने कर लिया था। और मौर्य वंश का अंतिम शासक दोस्तों, मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई दोस्तों? अरमाइक लिपि से खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति हुई है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है कि मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्य साम्राज्य को, मौर्य समाज को कितने भागों में विभाजित किया है? तो सात वर्गों में विभाजित किया है मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्य काल को। उसके बाद सांची का स्तूप का निर्माण किसने कराया? आप जानते हैं कि अशोक ने सांची के स्तूप का निर्माण कराया है। और दोस्तों ये स्तूप एमपी मध्य प्रदेश में स्थित है। उसके बाद दोस्तों अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या कितनी थी? पाँच थी दोस्तों मौर्य साम्राज्य में अशोक के शासन के समय। उसके बाद प्रांतों को क्या कहा जाता था? दोस्तों मौर्य काल में प्रांतों को चक्र कहा जाता था और प्रांतों के प्रशासक कहलाते थे कुमार, आर्यपुत्र या राष्ट्रिक। दोस्तों प्रांतों के जो प्रशासक कहलाते थे वो कुमार, आर्यपुत्र या राष्ट्रिक कहलाते थे। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि प्रशासन की सबसे छोटी इकाई थी। तो दोस्तों प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी और ग्राम का मुखिया जो होता था वो ग्रामिक कहलाता था। दोस्तों ग्राम का मुखिया ग्रामिक कहलाता था और प्रशासकों में सबसे छोटा कौन था? तो गोप था। दोस्तों प्रशासकों में सबसे छोटा गोप था, ये दस ग्रामों का शासन संभालता था। तो प्रशासन की सबसे छोटी इकाई दोस्तों ग्राम थी और ग्राम के मुखिया को ग्रामिक कहा जाता था और प्रशासन में सबसे छोटा था गोप, जो दस ग्रामों का शासन संभालता था। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि अर्थशास्त्र में गुप्तचर को क्या कहा गया है? दोस्तों अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा गया है।
अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा गया है। उसके बाद सरकारी भूमि को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों सरकारी भूमि को सीता कहा जाता था। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ध्यान से देखना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि स्वतंत्र वैश्यावृत्ति को अपनाने वाली महिला कहलाती थी, तो रूपा जीवा उसे कहते थे, जो स्वतंत्र वैश्यावृत्ति अपनाती थी दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन, बिना वर्षा के अच्छी खेती होने वाली भूमि को क्या कहा जाता था? दोस्तों वो खेती जो बिना वर्षा के भी अच्छी हो जाती थी उसे कहा जाता था अवैध मात्रक। और उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा, सैन्य विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता था? तो सेनापति सैन्य विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी होता था। और अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य के अन्य नाम क्या हैं? तो दोस्तों कौटिल्य और विष्णुगुप्त चाणक्य के अन्य नाम हैं। और ये चाणक्य दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है कि देवानाम प्रिय के नाम से कौन सा कौन शासक विख्यात है? तो अशोक को देवानाम प्रिय के नाम से भी जाना जाता है। और चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तक्षशिला। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तक्षशिला। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन, मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने मगध पर शासन किया? तो शुंग वंश ने। दोस्तों ये हमने आपको बताया था कि मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या कर पुष्यमित्र शुंग ने मगध पर शुंग वंश की नींव डाली। उसके बाद दोस्तों कलिंग विजय के बाद अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार किया? तो दोस्तों बौद्ध धर्म को अंगीकार किया है। दोस्तों आप देख रहे हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का अनुयायी था। उसके बाद अगर हम बिंदुसार की बात करें तो आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। और दोस्तों आजीवक संप्रदाय के अगर संस्थापक की बात करें तो मक्खली गोसाल जी हैं। और उसके बाद बौद्ध धर्म, दोस्तों बौद्ध धर्म को अशोक ने अपनाया, अंगीकार किया। और बौद्ध धर्म आप जानते हैं कि महात्मा बुद्ध द्वारा चलाया गया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा कि सांची किस कला व मूर्त कला का निरूपण करता है? दोस्तों सांची किस कला व मूर्त कला का निरूपण करता है? तो बौद्ध कला का। और मुद्रा राक्षस पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? तो विशाख दत्त हैं। अर्थशास्त्र के दोस्तों आपको पता है कि चाणक्य मुद्रा राक्षस के लेखक विशाख दत्त हैं। और अगर हम कल्पसूत्र की बात करें तो दोस्तों कल्पसूत्र के लेखक भद्रबाहु हैं। भद्रबाहु कल्पसूत्र के लेखक हैं। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि महान मौर्य सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का संरक्षण किया? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देख लेना कि ये तो सबको पता है कि अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया, लेकिन किस शाखा का संरक्षण किया था? क्वेश्चन यहीं से बनता है कि अशोक ने बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का संरक्षण किया? तो हीनयान। दोस्तों हीनयान शाखा का संरक्षण अशोक ने किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मौर्य साम्राज्य के काल में लोगों की भाषा क्या थी? दोस्तों पाली, बहुत इंपॉर्टेंट है। मौर्य काल में लोगों की भाषा पाली थी। और कल्पसूत्र के लेखक कौन थे दोस्तों? तो भद्रबाहु कल्पसूत्र के लेखक हैं। दोस्तों अब ये हमारा अंतिम क्वेश्चन था कि कल्पसूत्र के लेखक कौन थे, तो भद्रबाहु। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। और आप लोग बताइएगा कि कल से history की क्लास में हम लोग UP triple S C P E T की दृष्टि से महत्वपूर्ण chapter आधुनिक भारत को स्टार्ट करें या इसी को कंटिन्यू करें। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।